दोस्तों आप सबको पता ही है कि यूपी पेंशन के जितने भी पात्र लाभार्थी थे उनको अब तक पेंशन का पैसा मिल चुका है, चाहे वो अप्रैल, मई और जून वाला हो, चाहे उसके बाद अभी vidhwa pension का जो पैसा आ रहा है, नई किस्त जो जुलाई, अगस्त और सितंबर की, वो भी पेंशन का पैसा मिल रहा है। और वो लोग अपने P F M S status से चेक कर पा रहे हैं कि उनका पेंशन का पैसा मिला है कि नहीं मिला है और आखिर किस तारीख को मिला है। लेकिन मेरे पास बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे थे कि सर जब हम अपना P F M S status check करते हैं तो उसमें ऊपर नो रिकॉर्ड फाउंड का ऑप्शन आता है और कोई डिटेल उसमें नहीं दिखती हमारी पेंशन की, तो हम क्या करें। बहुत सारे लोग इसको लेके परेशान हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इसी बारे में बात करूंगा और आपको एकदम क्लियर बताऊंगा कि कैसे आप चेक करेंगे और कैसे आप इस परेशानी को दूर करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, चाहे वो vidhwa pension वाले हों, चाहे वृद्धा, चाहे विकलांग, मैं तीनों पेंशन के बारे में बताऊँगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पेंशन से जुड़ी जानकारी को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं पेंशन से जुड़ी जानकारी हमेशा आप सबके लिए लाता रहता हूं। देखिए दोस्तों, पेंशन का नो रिकॉर्ड फाउंड दिखाना, इसके बहुत सारे कारण हैं, एक एक करके मैं सभी के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे ही आप आएंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए आपको तीनों पेंशन देखने को मिल जाएंगी, चाहे वो वृद्धा पेंशन है, चाहे वो विधवा और चाहे दिव्यांग पेंशन। तो आपकी जो भी पेंशन हो उसके नीचे यहाँ पे देखिए योजना के विषय में लिखा है, इसी पे क्लिक कर देना है। ये देखिए उसके बाद हमारे सामने ये पेज खुला है। अब जिस भी पेंशन का आप खोलेंगे ऐसे ही डिटेल आएगा, चाहे वो विधवा हो, चाहे वृद्धा, चाहे विकलांग। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको आवेदक लॉगिन, इसी पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पेंशन अपनी सेलेक्ट करनी है कि कौन सी पेंशन है आपकी, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरी old age pension है तो मैं old age pension सेलेक्ट करूँगा, आपकी जो हो आप अपनी सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद आप अपना पेंशन का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर आपने पेंशन में दिया है वो मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगी, वो ओ टी पी को डाल के उसके बाद ये कैप्चा कोड डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए मैं ये सारी डिटेल डाल के लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए हम लॉगिन हो चुके हैं। उसके बाद आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा इंटरफेस। यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है इसमें आपको ये तीनों ग्रीन होने चाहिए और गुड का साइन होना चाहिए, मतलब कि आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट होना चाहिए और फाइनली लॉक्ड भी होना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट आपका ये आधार वेरिफिकेशन वाला है, आपका ये आधार वेरीफाई सक्सेसफुली होना चाहिए। क्योंकि देखिए दोस्तों होता क्या है कि बहुत लोगों की बहुत पुरानी पेंशन होती है, उस समय उनका आधार कार्ड पेंशन से नहीं जुड़ा था या तो उस समय उनका आधार ही नहीं बना था, इसलिए उन्होंने नहीं जुड़वाया था। लेकिन अब क्या है, सारा काम आधार कार्ड से ही हो रहा है। आपकी आधार ई के वाई सी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए आधार से आपके पेंशन में नाम मैच करेगा तभी आपको पेंशन का पैसा मिलेगा। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इस बार से क्या हुआ है कि पेंशन का पैसा आधार से जुड़े बैंक अकाउंट में ही जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, चाहे वो नए पेंशनर हो चाहे पुराने पेंशनर। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। ये देखिए साथियों, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये आवेदन स्थिति आपको देखने को मिल जाएंगी।
अब इसमें मेन क्या है, आपका P F M S status कब शो होगा। जब मैं जो बता रहा हूँ वो सारी चीज़ें आपका कंप्लीट रहेगा तभी आपका P F M S status आपका पेंशन का शो होगा। तो आप लोग ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा और अभी भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले देखिए आपका जो P F M S है ऊपर ही लिखा है वो एक्सेप्टेड होना चाहिए और रीवेरीफाई होना चाहिए। उसके बाद क्या है, यहाँ पे जो रीवेरिफिकेशन है जो डी डब्ल्यू ओ द्वारा होता है, जो समाज कल्याण ऑफिस से होता है, तो वहाँ से भी ये वेरीफाई होना चाहिए। तो देखिए इनका रीवेरीफाइड भी है। उसके बाद P F M S status का कॉलम दिख रहा है वो भी एक्सेप्टेड है। उसके बाद D W O action status ये भी आपका अप्रूवल दिख रहा है और कंप्लीट भी है। Then उसके बाद नीचे आप देख रहे हैं बी डी ओ और S D M action status. यहाँ पे जब देखिए आप नया नया फॉर्म आवेदन करते हैं तो आपका या तो बी डी ओ या एस डी एम के पास जाता है, तो वहाँ से भी आपका अप्रूव होना चाहिए। उसके बाद आपका जो आधार है वो वेरीफाई होना चाहिए, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है। यहाँ पे देखिए आधार सत्यापन विवरण वाले ऑप्शन में लिखा है वेरीफाइड ऑन, यहाँ पे डेट भी लिखा है जिस तारीख को इन्होंने वेरीफाई कराया है। उसके बाद यहाँ पे देखिए और भी इनकी डिटेल देखने को मिल जाएगी। इनका फैमिली I D है, जो राशन कार्ड नंबर होता है वो होता है। बहुत लोगों का यहाँ पे फैमिली I D mention नहीं है, वो लोग मेरे पास मैसेज करते हैं कि सर हमारी फैमिली I D कैसे ऐड होगी। देखिए दोस्तों, फैमिली I D को ऐड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपका नाम राशन कार्ड में है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आपकी फैमिली I D ये कैप्चर कर लेगा। तो देखिए ये सारी चीज़ें आपकी ऐड होनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपका जो आधार है वो बैंक से लिंक होना चाहिए, जो एन पी सी आई जिसे बोलते हैं वो लिंक होना चाहिए। मैं आपको दिखा दूँ, आपका आधार लिंक हो ऐसे दिखेगा और आपका यहाँ पे एक्टिव भी होना चाहिए, जो आधार सीडिंग स्टेटस है वो एक्टिव भी होना चाहिए, क्योंकि देखिए कभी कभी डी बी टी जो होता है वो डिसेबल हो जाता है, उसकी वजह से भी आपके पैसे नहीं आ पाते हैं। तो देखिए इनका सारा कुछ कंप्लीट है, तो इसीलिए इनको यहाँ पे देखिए नीचे जितने भी क्वार्टर का पैसा इनका आया है, चारों क्वार्टर का अब तक सभी का पैसा इनको मिला है। यहाँ पे देखिए सीधे ही लिखा है आपके आधार लिंक बैंक खाते में वृद्धा पेंशन तीन हज़ार की धनराशि सफलतापूर्वक हस्तांतरित की गई है और क्वार्टर भी लिखा है देखिए दो हज़ार चौबीस पच्चीस। तो आप देख सकते हैं ऐसे ही आपका चाहे vidhwa pension हो, चाहे विकलांग पेंशन और चाहे vridha pension, सभी में यही स्टेप फॉलो होंगे। तो चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं P F M S portal पे और वहां से आपको सर्च करके दिखाता हूं P F M S status. ये देखिए साथियों, हम आ चुके हैं P F M S portal के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो डी बी टी स्टेटस वाला पेज है उस पे आ चुके हैं। मैं डायरेक्ट इस पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप इसी पेज पे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी है। कैटेगरी में आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम जो लिखा है उसी पे आपको क्लिक करना है। ये देखिए रहा एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम, हमने इस पर क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे आपको इंटर एप्लीकेशन आईडी, यहाँ पे आपको अपने पेंशन का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो चलिए हम डाल देते हैं। उसके बाद ये कैप्चा कोड डाल के सर्च करना है। देखिए हमने सारी डिटेल डाल दी है। अब हमको यहाँ पे सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सर्च वाले आइकन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पे इनकी सारी पेंशन की डिटेल देखने को मिल जाएगा।
ये दोस्तों उन्हीं का दिखता है जिनका एक आध दो बार पेंशन आ चुकी है, या तो जिनका अभी नया नया जैसे है तो उनका अगर सब कुछ अप्रूव हो गया है और बेनिफिशरी बन चुकी है, एन पी सी आई वगैरह लिंक है, तभी आपका दिखेगा, नहीं तो आपका नो रिकॉर्ड फाउंड ही दिखेगा। वो भी मैं दिखा दूंगा अभी बाद में आपको कि कैसे क्या करना होगा। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, इनका मैं vidhwa pension का दिखा रहा हूँ। इनका यहाँ पे देखिए तेईस तारीख को अंडर प्रोसेसिंग हुआ है और ये जो जुलाई, अगस्त और सितंबर की पेंशन आने वाली है वो भी इनको दो चार दिन में पेंशन इनके बैंक अकाउंट में मिल जाएगी। अब देखिए दोस्तों, जिनका यहाँ पे नो रिकॉर्ड फाउंड दिखाता है वो क्या करेंगे, सबसे पहले आप any other external system category में आप यही सेलेक्ट रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पे डी बी टी स्टेटस में आप बेनिफिशरी वैलिडेशन वाले पे क्लिक कर देंगे, ताकि आप जान पाएँ कि आपकी बेनिफिशरी बनी है, अपडेट हुई है कि नहीं हुई है। क्योंकि देखिए जब तक बेनिफिशरी अपडेट नहीं होगी तब तक आपका यहाँ पे शो नहीं होगा। तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद सेम यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, then यहाँ पे कैप्चा कोड डाल के फिर से सर्च पे क्लिक करेंगे। ये देखिए हमने डिटेल डाल दी है। अब हम यहाँ सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। देखिए जैसे हमने सर्च पे क्लिक किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको पेमेंट वगैरह नहीं दिखेगा, मगर यहाँ पेंशनर की सारी डिटेल आपको दिखेगी, एप्लीकेशन नंबर दिखेगा, उनका नाम दिखेगा और यहाँ पे आधार के लास्ट चार डिजिट दिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका वैलिडेशन हुआ है कि नहीं हुआ है, यहाँ पे देखिए वैलिडेशन कब हुआ है ये डेट लिखा है। बेनिफिशरी स्टेटस में बेनिफिशरी यहाँ पे देखिए क्रिएट हो गई है, अप्रूव भी हो गया है। यहाँ पे ये सारी चीज़ें अब जब तक आपकी नहीं होंगी तब तक आपका P F M S status show नहीं होगा। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया है कि जो स्टेटस मैंने पहले बताया पेंशन वाला, उसमें आपका आधार ई के वाई सी होना चाहिए, आपका सारा जो तीनों स्टेप पहले होते थे अप्रूवल वगैरह और P F M S accept का, ये सारी चीज़ें पूरी होनी चाहिए। इसके साथ ही साथ आपका जो बैंक है उससे एन पी सी आई जो आधार लिंक है वो होना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी और इससे रिलेटेड आपका कोई भी प्रश्न है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, नहीं तो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। तो पेंशन से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा।